हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका लाभ हानि के अपने सेशन में। आज हमारा वीडियो नंबर पार्ट सेवन है। कौन सा पार्ट है? पार्ट सेवन, पार्ट सेवन। और हमारे टॉपिक का नाम है अनुपात पर आधारित प्रश्न। इससे पहले हमने आपको छह टॉपिक्स करा दिए हैं और उन छह टॉपिक्स में आपको कोई भी दिक्कत हो तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। और आज के हमारे टॉपिक का नाम है अनुपात पर आधारित प्रश्न। आइए शुरू करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, किसी वस्तु के विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य में पांच अनुपात चार का अनुपात है, बताइए वस्तु को बेचने में कितने प्रतिशत लाभ होता है। तो देखिए, जैसे कि हमारे टॉपिक का नाम है अनुपात पर आधारित प्रश्न, तो जाहिर सी बात है जो हमारे क्वेश्चंस आएंगे उनमें अनुपात होगा। अब ये किसमें अनुपात होगा? लाभ हानि में अनुपात होगा, क्रय विक्रय में अनुपात होगा, कि विक्रय और लाभ में अनुपात होगा। अब किसमें लाभ होगा वो हमें क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग पता चलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि किसी वस्तु के विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य में, यानी विक्रय मूल्य अनुपाते क्रय मूल्य कितना है आपका? पांच अनुपाते चार है। बताइए वस्तु को बेचने में कितने प्रतिशत लाभ होता है। हम आपको बताए हैं कि जब हमने आपको टाइप वाइज क्वेश्चंस करा रहे थे तो हमने आपको बताया था कि जब भी विक्रय मूल्य जब भी विक्रय मूल्य या क्रय मूल्य में अनुपात आ जाए तो हम वहां पे क्या मान लेते हैं, यक्स। तो माना विक्रय मूल्य फाइव यक्स, माना विक्रय मूल्य is equal five x, तो क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, फोर यक्स। अब देखिए, आप कोई जो वस्तु है उसे पांच रुपए में खरीद रहे हैं और बेच कितने रुपए में रहे हैं, चार रुपए में, यानी चार एक्स रुपए में बेच रहे हैं। तो बताइए, सॉरी सॉरी आप कोई वस्तु पांच रुपए में खरीद रहे हैं, सॉरी पांच रुपए में बेच रहे हैं और चार रुपए में क्या कर रहे हैं, खरीद रहे हैं। यानी आपने कोई वस्तु चार रुपए की खरीदी, जैसे आप ये पेन ही मान लीजिए, इसको आपने चार रुपए का खरीदा लेकिन बेचा कितने का, पांच रुपए का, तो यानी आपको क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। तो आइए पता कर लेते हैं लाभ कितना हो रहा है। हम जानते हैं लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। लाभ विक्रय मूल्य कितना है आपका फाइव एक्स, क्रय मूल्य कितना है चार एक्स, तो लाभ आपको कितना आ गया यक्स। यक्स रुपए का क्या हुआ, आपको लाभ हुआ। हमसे लाभ प्रतिशत पूछ रहा है तो लाभ प्रतिशत इज इक्वल हम जानते हैं लाभ परसेंटेज इज इक्वल होता है लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ। लाभ प्रतिशत इज इक्वल लाभ है आपका एक्स रुपए कितना है एक्स रुपए और क्रय मूल्य कितना है four x into hundred, x से यक्स कट गया, क्या बचा आपका लाभ परसेंटेज इज इक्वल सौ बटे चार बचा। इसको जब हम काटेंगे तो आपका कितनी बार कट जाएगा, पच्चीस बार में जाएगा। चार दूनी आठ, हासिल बच गए दो, चार पंजे बीस, तो लाभ परसेंटेज आपका कितना आ गया दोस्तों, पच्चीस परसेंट का लाभ आ गया। हम जो है आपको लाभ हानि के क्वेश्चंस करा रहे हैं टॉपिक वाइज, ये आपके हर प्रतियोगी परीक्षा के लिए जो SSC GD हाई कोर्ट की जो वैकेंसी आ रही हैं उन सब में आपके लिए उपयोगी होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आइए आपके अगले क्वेश्चन में चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, एक सामान के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य में दो अनुपात तीन का अनुपात है तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। क्रय मूल्य अनुपाते विक्रय मूल्य कितना दिया है हमें, दो अनुपाते तीन। कितना है दोस्तों, दो अनुपाते तीन। तो माना क्रय मूल्य, माना क्रय मूल्य इज इक्वल टू एक्स और विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा दोस्तों, थ्री एक्स। जब भी अनुपात आपको मिल जाए क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य में तो आप वहां पे क्या मान लेंगे, एक्स मानकर सॉल्व करेंगे तो आपको ज्यादा आसानी होगी। अब कोई वस्तु आप टू एक्स रुपए की खरीद रहे हैं और बेच कितने की रहे हैं, थ्री एक्स रुपए की, तो आपको कितने परसेंट का लाभ, कितने रुपए का लाभ हो रहा है। अगर देखा जाए तो एक्स रुपए का लाभ हो रहा है और हमसे लाभ प्रतिशत पूछा है तो आइए लाभ प्रतिशत निकालते हैं। पहले लाभ निकाल लेते हैं। लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। हम आपको हर एक सवालों को अच्छे से समझाने का प्रयास कर रहे हैं, फिर भी आपको कोई सवाल ना समझ में आती हो या आपको कोई हमारे बताने के तरीके में प्रॉब्लम नज़र आती हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो लाभ इज इक्वल विक्रय मूल्य आपका कितना है थ्री एक्स, क्रय मूल्य कितना है टू एक्स, तो लाभ आपका कितना आ गया एक्स, एक्स रुपए का क्या हुआ, लाभ हुआ। हमसे लाभ प्रतिशत पूछ रहा है तो आइए लाभ प्रतिशत फाइंड कर लेते हैं। लाभ प्रतिशत इज इक्वल टू लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ। लाभ प्रतिशत इज इक्वल लाभ आपका एक्स रुपए है, क्रय मूल्य कितना है टू एक्स गुणे सौ, एक्स से एक्स कट गया दो पंजे दस, तो लाभ परसेंटेज आपका कितना आ गया पचास प्रतिशत का लाभ हुआ। उस सामान पर कितने परसेंट का लाभ हुआ है आपको, पचास प्रतिशत का लाभ हो रहा है। आइए आपके last question sorry next question पे चलते हैं। किसी वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का तीन बटे चार है तो उस वस्तु पर कितने प्रतिशत लाभ होगा। किसी वस्तु का क्रय मूल्य, किसी वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का तीन बटे चार है, माना विक्रय मूल्य इज इक्वल यक्स, माना विक्रय मूल्य इज इक्वल यक्स, तो क्रय मूल्य क्या हो जाएगा यक्स का तीन बटे चार, तो क्रय मूल्य is equal to three x upon four, three x upon four आ गया। क्रय मूल्य कितना हो गया आपका थ्री एक्स बटे फोर। तो देखिए यक्स बड़ा है कि थ्री एक्स, जाहिर सी बात है एक यक्स बड़ा होगा। तो आइए लाभ निकाल लेते हैं। हम जानते हैं लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, हमारा विक्रय मूल्य है यक्स और क्रय मूल्य है थ्री एक्स अपान फोर। इधर सॉल्व कर देते हैं हम, एलसीएम लेंगे चार आ जाएगा, चार एक नम चार का भाग चार, चार का भाग एक में करेंगे चार आएगा, उसके बाद चार का गुणा एक्स में करेंगे कितना आ जाएगा, चार x minus three x is equal x बटे चार, यानी कितने रुपए का लाभ हो रहा है, एक्स बटे चार रुपए का लाभ हो रहा है। हमसे लाभ प्रतिशत पूछा है तो हम जानते हैं लाभ प्रतिशत इज इक्वल टू फार्मूला होता है लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ। लाभ कितना है आपका यक्स बटे चार है, क्रय मूल्य कितना है आपका थ्री एक्स बटे चार गुणे सौ। लाभ प्रतिशत इज इक्वल टू यक्स बटे चार गुणते चार बटे थ्री एक्स, जब गुणे में चेंज करेंगे तो संख्या क्या होगी, पलट जाएगी, गुणे सौ। चार से चार कट गए, यक्स से यक्स कट गया, बचा क्या आपका सौ बटे तीन। जब इसे हम परसेंटेज में चेंज करेंगे तो आपका आएगा तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंटेज, यानी कितने परसेंटेज का लाभ हुआ उसे, तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंटेज। देखिए ये भी अनुपात पर आधारित प्रश्न था, लेकिन हमने इसे थोड़ा अलग तरीके से लगाया। जैसे कह रहा था कि किसी वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का तीन बटे चार है तो उस पर कितने प्रतिशत लाभ होगा, तो हमने विक्रय मूल्य कितना मान लिया, यक्स मान लिया। उसके बाद क्रय मूल्य इक्वल विक्रय मूल्य का, यानी विक्रय मूल्य हमारा यक्स है, यक्स का तीन बटे चार यानी कितना हो गया थ्री एक्स अपान फोर। अब हमने हमें विक्रय मूल्य पता है और हमारा क्रय मूल्य पता है तो हम लाभ निकाल लेंगे। आइए आपके नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसी वस्तु को बेचने पर उसका लाभ विक्रय मूल्य का दो बटे सात है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो चाहे आप इसके इसको अनुपात के नियम से लगाएं, चाहे क्या कहते हैं इस अगले नियम से जो मैंने अभी आपको इससे पहले वाली सवाल में बताया था। देखिए हमसे बोल रहा है कि जो लाभ है विक्रय मूल्य का दो बटे सात है, तो लाभ बटे विक्रय मूल्य निकालेंगे तो आपका आ जाएगा दो बटे सात, यानी प्रॉफिट अनुपात selling price is equal to कितना आ गया दो बटे सात। अब हमें प्रॉफिट पता है और सेलिंग प्राइस पता है तो हम कॉस्ट प्राइस फाइंड कर सकते हैं। तो प्रॉफिट हम मान लेते हैं टू एक्स और सेलिंग प्राइस मान लेते हैं सेवन एक्स। तो आइए कॉस्ट प्राइस पता करते हैं। हम जानते हैं प्रॉफिट इज इक्वल टू होता है selling price minus cost price. तो प्रॉफिट है आपका टू एक्स, सेलिंग प्राइस कितना है seven x minus cost price, two x minus seven x is equal minus cost price. जब घटाएंगे तो आपका माइनस फाइव एक्स आ जाएगा is equal minus cost price. तो कॉस्ट प्राइस आपका कितना आ गया फाइव एक्स आ गया। कॉस्ट प्राइस कितना आ गया, यानी आप पाँच एक्स पाँच एक्स रुपए में खरीदे और बेचे कितने में सेवन एक्स में, यानी आपको दो का लाभ हो रहा है। तो आइए लाभ प्रतिशत ज्ञात कर लीजिए। लाभ प्रतिशत इज इक्वल टू लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ।
तो लाभ परसेंटेज इज इक्वल लाभ कितना है टू एक्स, कॉस्ट प्राइस कितना आया five x into hundred, x से एक्स कट गया, पाँच दूनी दस, तो प्रॉफिट कितना आ गया आपका चालीस परसेंटेज। ये आपका फर्स्ट मेथड था अनुपात के नियम से। इसको हम सेकंड मेथड से लगा सकते हैं। सेकंड मेथड है आपका, सेकंड मेथड है आपका माना विक्रय मूल्य यक्स, माना विक्रय मूल्य इक्वल यक्स, तो प्रॉफिट कितना हो जाएगा, यक्स का दो बटे सात है, तो प्रॉफिट हमारा हो गया टू यक्स अपान सेवन। अब हमें विक्रय मूल्य पता है, प्रॉफिट पता है, तो आइए कॉस्ट प्राइस फाइंड कर लेते हैं। हम जानते हैं प्रॉफिट इज इक्वल टू होता है selling price minus cost price. Profit हमारा टू एक्स अपान सेवन है, सेलिंग प्राइस यक्स है, कॉस्ट प्राइस नहीं पता है, ये इधर सॉल्व कर देते हैं हम। तो यक्स को इधर लाएंगे तो किसमें हो जाएगा, माइनस में, उधर प्लस में है, is equal minus cost price. इसको सॉल्व करेंगे टू एक्स सात इक्यानवे सात, सेवन एक्स बटे सात बराबर माइनस कॉस्ट प्राइस, घटाएंगे तो माइनस फाइव आएगा, upon seven is equal minus cost price, minus से माइनस कट गया, कॉस्ट प्राइस कितना आ गया आपका फाइव एक्स अपान सेवन। हमारा सेलिंग प्राइस एक्स था और cost price five x upon seven है, यानी जाहिर सी बात है हमें क्या हो रहा है इस सौदे में, लाभ हो रहा है। तो आइए लाभ प्रतिशत निकाल लेते हैं। हम जानते हैं लाभ परसेंटेज इज इक्वल लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ होता है। तो लाभ परसेंटेज प्रॉफिट कितना है आपका टू एक्स अपान सेवन और cost price five x upon seven into hundred, profit percentage is equal to two x upon seven. जब गुणे में चेंज करेंगे तो संख्या क्या होगी, पलट जाएगी, तो seven upon five x into hundred, seven से सेवन कट गया, यक्स से यक्स कट गया, बचा का आपका profit percentage is equal to दो गुणे सौ बटे पाँच, पाँच दूनी दस। प्रॉफिट परसेंटेज आपका कितना आ गया, फोर्टी परसेंट आ गया। तो आप इस सवाल इस टाइप के सवालों को दो तरीके से लगा सकते हैं। ये आपका फर्स्ट मेथड है, ये आपका सेकेंड मेथड है। आइए आपके अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन कह रहा है कि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात पाँच अनुपात चार है तो हानि प्रतिशत है। क्रय मूल्य अनुपात विक्रय मूल्य कितना है आपका पाँच अनुपात चार, तो क्रय मूल्य कितना हो जाएगा फाइव एक्स और विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा फोर एक्स। यानी हम कोई वस्तु जो पाँच एक्स रुपए में खरीदे और बेचे कितने में, फोर एक्स में, यानी हमें क्या हो रहा है, घाटा हो रहा है, क्योंकि हमने ज़्यादा में खरीद कर कम में बेच दिया है। तो आइए निकाल लेते हैं कितने का घाटा हो रहा है। लॉस इज इक्वल होता है क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, तो लॉस इज इक्वल क्रय मूल्य आपका फाइव एक्स है, विक्रय मूल्य फोर एक्स है, तो लॉस कितने का आ गया आपका यक्स, यक्स रुपए का लॉस हो रहा है। हमसे लॉस परसेंटेज पूछा है, तो loss percentage is equal to loss upon क्रय मूल्य गुणे सौ।
Loss percentage is equal to loss x है, क्रय मूल्य कितना है आपका five x into hundred, x से एक्स कट गया, पाँच दूनी दस, यानी लॉस परसेंटेज कितना आ गया, ट्वेंटी परसेंट का लॉस हुआ। कितने परसेंट का लॉस हुआ, ट्वेंटी परसेंट का लॉस हुआ। आइए आपके नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का आठ बटे पाँच गुना है तो उस वस्तु पर लाभ प्रतिशत कितना होगा। विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का आठ बटे पाँच गुना है तो हम विक्रय मूल्य बटे क्रय मूल्य निकाल लिए, कितना आ गया आठ बटे पाँच, यानी विक्रय मूल्य अनुपाते क्रय मूल्य is equal आठ अनुपाते पाँच। तो क्या कहते हैं, विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा आठ यक्स और क्रय मूल्य कितना हो जाएगा फाइव यक्स। लाभ निकाल लीजिए, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य आपका आठ यक्स है और क्रय मूल्य फाइव यक्स है। लाभ आप, आपका आ गया थ्री एक्स। हमसे लाभ परसेंटेज पूछा है तो लाभ परसेंटेज इज इक्वल टू लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ। लाभ परसेंटेज इज इक्वल लाभ है आपका थ्री एक्स, क्रय मूल्य कितना है five x into hundred, x से एक्स कट गया, पाँच दूनी दस, तो प्रॉफिट परसेंटेज कितना आ गया आपका सिक्सटी परसेंट। कितना आ गया सिक्सटी परसेंट आ गया। इसको आप अलग मेथड से भी लगा सकते हैं कि क्रय मूल्य वो विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य आप यक्स मान लीजिए, उसके बाद यक्स का आठ बटे पाँच गुना विक्रय मूल्य हो जाएगा, उसके बाद आप प्रॉफिट परसेंटेज निकाल सकते हैं। तो आज हमने आपको अनुपात पर आधारित प्रश्न करवाए हैं। आज हमारे टॉपिक का नाम था अनुपात पर आधारित प्रश्न। इस टॉपिक से हमने आपको छह क्वेश्चंस कराए हैं। इन क्वेश्चंस में आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और वीडियो को शेयर भी करिएगा। तो मैंने आपको जो क्वेश्चंस कराए हैं, आइए एक बार उन क्वेश्चंस को फिर से रिपीट कर देती हूँ। आपका पहला क्वेश्चन है, किसी वस्तु के विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य में पाँच अनुपात चार का अनुपात है, बताइए वस्तु को बेचने में कितने प्रतिशत लाभ होता है। आपका सेकंड क्वेश्चन है, एक सामान के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य में दो अनुपात तीन का अनुपात है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। आपका थर्ड क्वेश्चन है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का तीन बटे चार है तो उस पर कितने प्रतिशत लाभ होगा। आपका अगला क्वेश्चन है, आपका अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को बेचने पर उसका लाभ विक्रय मूल्य का दो बटे सात है तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य में पाँच अनुपात चार का अनुपात हो तो हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। और आपका लास्ट क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का आठ बटे पाँच गुना है तो उस पर लाभ प्रतिशत कितना है। तो आज हमारा पार्ट सेवन कंप्लीट होता है और आज का टॉपिक था अनुपात अनुपात पर आधारित प्रश्न। आप टॉपिक को ध्यान में रखकर सवालें लगाइएगा। हम आपको एक टॉपिक से छह सवालें लगवा रहे हैं। अगर आपको इन टॉपिक से रिलेटेड और क्वेश्चंस चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए, हम आपको क्वेश्चंस कराएंगे। जब हमारे सारे टॉपिक हो जाएंगे तो हम आपको एक प्रैक्टिस सेट करवाएंगे, मतलब एक प्रैक्टिस सेट में बीस या तीस क्वेश्चंस कराएंगे, हर टॉपिक से रिलेटेड दो या तीन क्वेश्चंस रहेंगे। तो आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए। Thank you.